एक बात मैं हमेशा कहता हूँ कि दस हज़ार, पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए मुझे नहीं कमाने हैं, दस पंद्रह हज़ार लोग बनाने हैं जो एक एक करोड़ की कंपनी चलाए, जिससे इंडिया का पूरा ग्रोथ हो अकेले में। तो सब हैं लाइफ में, वही ज़्यादा कुछ बड़ा उखाड़ते हैं जो जिनके पास अलग माइंड रहता है, जो रियल लाइफ में काम करना जानते हैं। तेरह से उन्नीस का जो होता है ना पीरियड, इसमें गेम्स की आपको लत लगेंगी, आपके फ्रेंड्स आपको गलत संगत में ले जाएंगे या फिर गलत बातें आपको सिखाएंगे। इन सारी चीज़ से अपने आप को दूर कर लीजिए, मोबाइल का सही से इस्तेमाल कीजिए। बहुत वो नहीं कहते एसेट है, इंटरनेट सबसे मूल्यवान एसेट है आपके पास, उसका सही से इस्तेमाल कीजिए। मैंने किया इसलिए आज इतनी सारी चीज़ें। नमस्कार, मेरा नाम सूर्यांश है, मैं चौदह साल का हूँ और मैं इस दुनिया का यंगेस्ट सी। मैं एक नॉर्मल बच्चा था जिसके लाइफ में कोई एम नहीं था, नॉर्मली मैं पढ़ाई करता था और वैसे ही लगा रहता था। अचानक से इंटरेस्ट आया मेरी, मैंने जैसे ही अपनी पुस्तक कंप्लीट की दस मैथ्स गई, बहुत सारे सेक्टर्स में इसकी जर्नी मैंने वैसे ही स्टार्ट की थी कि नॉर्मली इंटरेस्ट आया था बिजनेस और फाइनेंस के क्षेत्र में। फिर वहाँ से सीखते सीखते इतनी सारी कंपनीज हो गई और ये सब कुछ हो गया। वहीं से बस सीखना एक अंदर की एक ललक थी सीखने की, जिसके कारण ये सब कुछ हो गया। और अलग अलग सेक्टर्स में आज technology, digital marketing, crypto currency, stock market, finance, हर सेक्टर में जो भी आप जानते हैं, रिसर्च, हर एक सेक्टर में हमारी कंपनीज फैली हुई है। इसलिए इसका नाम होता है कॉन्ग्लोमेरेट कंपनी। मतलब इंग्लिश में है कि जो कंपनी बहुत सारे सेक्टर्स में काम कर रही हो उसको कॉन्ग्लोमेरेट कहा जाता है। जो बड़ी बड़ी रिलायंस इंडस्ट्रीज, अडानी इंडस्ट्री जो भी होती है उनको कॉन्ग्लोमेरेट ही कहा जाता है। तो उस टाइप की सारा आइडिया है हमारा। देख सकते हैं यहाँ पे आईआईटी कानपुर का आपको एक सर्टिफिकेट दिख रहा होगा। इसके पीछे की कहानी है कि मेरा इंटरेस्ट क्रिप्टो करेंसी और ब्लॉकचेन के क्षेत्र में था। ब्लॉकचेन क्या होता है? क्रिप्टो करेंसी जिस भी टेक्नोलॉजी पे काम करती है उसको ब्लॉक और चेन कहा जाता है। ब्लॉकचेन सिंपल सी भाषा में आप समझिए। वही इंटरेस्ट था मेरा इसमें, मतलब पढ़ने का, जानने का कि क्रिप्टो करेंसी होता क्या है, ब्लॉकचेन होता क्या है। इसलिए मैंने इसमें अपना इनरोलमेंट कराया था आईआईटी कानपुर में। इतना ईजी इसमें नहीं था जाना क्योंकि ये एक पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स है। ग्रेजुएशन के बाद जो आईआईटी नॉर्मली क्या होता है, ट्वेल्थ के बाद प्रोसेस होता है जेईई मेंस एडवांस, उसके बाद रैंक आने पे आपको आईआईटी मिलता है। ये कैसे हुआ कि कॉरपोरेट का एक अलग बैच बनाया गया था इस टेक्नोलॉजी को पढ़ाने के लिए। मतलब ये नहीं कहते हैं इतिहास में कुछ चीज़ें बहुत कम बार होती हैं। कॉरपोरेट का एक अलग बैच बनाया गया था और एज ए कॉरपोरेट मैं एज ए स्टूडेंट इसमें नहीं जा सकता क्योंकि मेरी उम्र बहुत कम है, मैंने ग्रेजुएशन तक नहीं, मैं अभी टेंथ पास हूँ नॉर्मली कहा जाए तो। इसलिए कॉरपोरेट बैच में मेरा इनरोलमेंट हुआ था, जहाँ से मैंने क्रिप्टो करेंसी और ब्लॉकचेन सीखा। और इस कोर्स में सात से आठ आई I T थे जिनसे मैं कॉम्पीट कर रहा था और उनसे ज़्यादा मार्क्स मेरे आते थे जो भी टेस्ट होते थे। से हमेशा मम्मी मम्मी मोटिवेशनल सपोर्ट के लिए रहती है, पापा हमेशा प्रैक्टिकल बातें बताते हैं और सारी चीज़ों में मदद करते हैं। दोनों का पूरा सपोर्ट है, पूरी फैमिली का एक्चुअली माँ बाप को, हर एक इंसान जो फैमिली में है उनका आशीर्वाद और उनके सपोर्ट के कारण हुआ है। जो बच्चे क्या कहते हैं, पेरेंट्स कहते हैं कि पढ़ो पढ़ो, हमेशा पढ़ते रहो। पढ़ने से कुछ नहीं होता है जब तक आप उसको रियल लाइफ में इंप्लीमेंट ना करें। जानकारी जानकारी तो सब रखते हैं, रियल लाइफ में जो इंप्लीमेंट करे वही एक सक्सेसफुल लीडर बनता है। पढ़ाई तो सब कर रहे हैं ना, ऐसा होता तो अगर इंडिया में सारे बच्चे पढ़ रहे होते तो यार इंडिया नंबर वन बन जाता हर एक क्षेत्र में, अगर ऐसा होता तो। दिमाग लगाने से होता है, आप जो सेक्टर कर रहे हैं, जिस जिस सेक्टर में भी पढ़ रहे हैं, दिमाग आपको चलाना पड़ेगा। नॉर्मली पढ़ते रहिएगा तो वही नौकरी छोटी मिल जाएगी, उसी में लाइफ आपका समाप्त हो जाएगा।
कुछ बड़ा करना है तो कुछ बड़ा सोचना पड़ेगा और हर सेक्टर में, पढ़ाई से लेकर जो भी इंडस्ट्री में आप जाना चाहते हैं, जो भी सेक्टर में जाना चाहते हैं, जिस भी चीज़ में इंटरेस्ट हो उसको रियल लाइफ में उतारिए। पढ़ते तो सब हैं, लाइफ में वही ज़्यादा कुछ बड़ा उखाड़ते हैं जो जिनके पास अलग माइंड रहता है, जो रियल लाइफ में काम करना जानते हैं। Suryansh contact dot com normal ये तो मतलब हज़ारों का ट्रैफिक रहता है वेबसाइट पर, लोग आते ही हैं। W W W dot Suryansh contact dot com, नहीं तो सी ओ सूर्यांश आप गूगल पर लिखिए, मेरी कंपनी की वेबसाइट टॉप पे आ जाएगी, वहाँ जाइए और आपको पूरा डाटा वहाँ पे दिख जाएगा सूर्यांश कॉन्टैक्ट डॉट कॉम डॉट कॉम का।
दिखाइए इधर से दिखाइए इनको थोड़ा।
और इस पर हर एक डाटा मेरी कंपनी का, जो भी मेरे कंपनी में हो रहा है, जो भी होने वाला है, एक एक चीज़ हम लोग इस पर बताते हैं। हमारी टॉप फाइव कंपनीज़ क्या है, वैल्यूएशन क्या है, कम कितनी सारी कंपनीज हैं। सूर्यांश कॉन्टैक्ट डॉट कॉम का मेन वेबसाइट है, यहाँ वैल्यूएशन का आपको एक टैब मिलेगा, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये आपको मेन वैल्यूएशन के पेज पे ले जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है कि जिन भी लोग को हमारी कंपनी का वैल्यूएशन जानना है, वैल्यूएशन रिपोर्ट दो हज़ार तेईस चौबीस जो करंट का चल रहा है, इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा ये आपको एक अलग वेबसाइट पर ले जाएगी, जहाँ हमारी कंपनी का पूरा डाटा आपको मिल जाएगा, कितना वैल्यूएशन हमारे कंपनी का है। एक एक चीज़ आप देख सकते हैं, जो मैं कहता हूँ ढाई सौ करोड़ रुपए नेट प्रेजेंट वैल्यू तीस मिलियन डॉलर, हर एक चीज़ यहाँ पे सही है। और ये दिया के सवाल रहता है, दुनिया दुनिया की one of the biggest valuation giving company है, जो वैल्यूएशन देती है कंपनी को। Find out valuation of your startup यहाँ लिखा हुआ है। सूर्यांश कॉन्टेक्ट प्राइवेट लिमिटेड, ये फाइनेंस का एक टर्म है, डीसीएफ मेथड से वैल्यूएशन आया है, ये बहुत डीप फाइनेंस में है, इसकी जानकारी। एक एक चीज़ आप इसको स्लोली आप मैं दिखा रहा हूँ वीडियो में, आप आराम से पढ़ सकते हैं। ये हमारे अगले चार साल का प्रिडिक्शन है कि हमारी कंपनी किस लेवल पे होगी। और 40 मिलियन डॉलर का ऐसे प्रोजेक्टेड किया गया है कि अगले पाँच से छः सालों में हमारी कंपनी का रेवेन्यू रहेगा। और करंट वैल्यू जो मैं हमेशा कहता हूँ ढाई सौ करोड़ रुपए, तीस मिलियन डॉलर वेरी लार्ज, मतलब वन ऑफ the highest है, ये बहुत बड़ी ये बात होती है, यहाँ आप देख सकते हैं। एक बहुत बड़े लेवल पे ग्रो करेगी। मेरा मेन एम यही है कि जितने सारे लोगों तक मैं अपनी कंपनी को पहुँचा पाऊँ, भारत का नाम पूरी दुनिया में कर सकूँ, यही मेरा एक नॉर्मल एम है। और एक बात मैं हमेशा कहता हूँ कि दस हज़ार पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए मुझे नहीं कमाने हैं, दस पंद्रह हज़ार लोग बनाने हैं जो एक एक करोड़ की कंपनी चलाए, जिससे इंडिया का पूरा ग्रोथ हो, अकेले मैं आगे ना बढ़ूँ। यही मेरी मानसिकता है और इसी पे मैं काम करूँगा।